दोस्तों, आज के इस वीडियो में जिस टॉपिक पर हम बात करने जा रहे हैं उस औषधि का सेवन तो आप सभी कर रहे हैं, यानी कि काली मिर्च का सेवन सभी कर रहे हैं, लेकिन नहीं पता है कि कितनी मात्रा में हर रोज काली मिर्च का सेवन आप कर सकते हैं तो आपको फ़ायदा होगा, नहीं तो नुकसान होने लगेगा। सही बात है कि कोरोना की वजह से मैक्सिमम लोग काली चाय पीने लगे हैं और उसमें हल्दी या फिर ये काली मिर्च जैसी चीज़ों का इस्तेमाल भी कर रहे हैं, जो कि करना भी चाहिए, बहुत ज़रूरी है इस समय पर ही नहीं, आपको हमेशा ही ध्यान रखना चाहिए कि चाय की जगह पर काली चाय पीना चाहिए, बहुत फ़ायदेमंद रहता है। लेकिन आज पूर्णतः इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि काली मिर्च की चाय पीजिए तो कितनी मात्रा काली मिर्च की एक दिन में हमारे शरीर के लिए पर्याप्त होता है, उससे ज़्यादा अगर लेंगे तो हमें नुकसान होने लगता है। ये समझना बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ समझेंगे हम सभी कि कौन-कौन सी बीमारी को दूर करने के लिए किस प्रकार से काली मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं, और अंत में हम आपको विशेष रूप से बताएंगे कि कब इसका कितनी मात्रा में इस्तेमाल करेंगे तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। तो इसीलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिए, काली मिर्च के बारे में पूर्णतः समझ जाएंगे। नेट पर आपको बहुत जानकारी मिल जाएगी, आप जानते भी होंगे कि काली मिर्च कौन-कौन सी बीमारी में दूर की जाती है, लेकिन कब कितनी मात्रा हमारे शरीर के लिए जरूरी है ये समझना बहुत जरूरी है, और वही हम इस एपिसोड में आपको बताने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले आपको बताएंगे कि कौन-कौन सी बीमारी को दूर करने के लिए इसका कैसे कैसे उपयोग किया जा सकता है, यानी कि कौन-कौन सी औषधि के साथ मिला करके उपयोग किया जाएगा तो लाभ मिलेगा। फिर हम बात करेंगे मात्रा पर। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिए और प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, फैमिली मेंबर्स के साथ, दोस्तों के साथ, ताकि उनको एक बेहतर जानकारी मिले और मुझे खुशी मिलती है जब भी आप वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करते हैं। तो कमेंट करके जरूर बताइए कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है। नमस्कार, आप देख रहे हैं jiwan jine ki kla। आइए पहला फायदा जानते हैं। अगर मान लीजिए सर्दी जुकाम से परेशान है, जो कि ये मौसम चल रहा है, मौसम बदलते ही सर्दी जुकाम की समस्या ज़्यादा होने लगती है, तो ऐसे में काली मिर्च को आप क्या कीजिए, गर्म दूध में मिला करके सेवन कीजिए, आपको तुरंत आराम मिल जाएगा। सर्दी जुकाम की समस्या जो है वो दूर हो जाएगी। यानी कि दूध में काली मिर्च डाल दीजिए और उबाल दीजिए और सेवन कर लीजिए। मात्रा जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। आइए सेकंड चीज जानते हैं। दूसरी बीमारी, बार बार अगर किसी को जुकाम होता है तो 15 दिन तक एक एक काली मिर्च, जी हाँ, बढ़ाते हुए, ध्यान रखिए एक एक काली मिर्च बढ़ाते हुए, पहले दिन एक काली मिर्च, दूसरे दिन दो, तीसरे दिन तीन, ऐसे करके 15 दिन तक आपको बढ़ाते जाना है और इसका सेवन करते जाना है। उसके बाद 15 दिन तक एक एक करके आपको घटाते जाना है, यानी कि 15वां दिन 15 हो गया तो फिर अगले दिन 14 कर देना है, फिर 13 कर देना है, ऐसे घटाते जाना है। इससे बार बार होने वाले जो सर्दी जुकाम की समस्या है वो आपके हमेशा के लिए दूर हो जाना है, क्योंकि आपके शरीर में बैलेंस हो जाएगा पित्त कफ का, जिसकी वजह से आपकी समस्या दूर होगी। इसके अलावा कफ बनता है तो एक चम्मच शहद लीजिए, उसमें दो से तीन बारीक कुटी हुई लहसुन को मिर्च के साथ एक चुटकी हल्दी मिला करके मिला लीजिए और उसका सेवन कीजिए, चाट लीजिए। ये बहुत लाभकारी होता है आपको बलगम यानी कि कफ बनने की जो समस्या है उससे निजात दिलाने के लिए। अगर आप लगातार खांसी से परेशान हो गए हैं, खांसी की समस्या हो जाती है जुकाम होने के बाद, तो काली मिर्च के चार से पाँच दानों के साथ किशमिश के पंद्रह दाने चबाइए, आपको तुरंत कुछ ही दिनों में राहत मिल जाएगी और आपकी समस्या कंट्रोल्ड हो जाएगी। किसी को अगर उल्टी होने लगे, दस्त होने लगे तो काली मिर्च का सेवन काफ़ी फायदेमंद होता है। ऐसे में इसके लिए काली मिर्च, हींग और कपूर को पाँच-पाँच ग्राम लेना चाहिए और इनको मिला लेना चाहिए। इसके बाद राई के बराबर यानी कि एक जो, अ, तोरी बोलते हैं, राई बोलते हैं, उतना सा आपको छोटा-छोटा गोली बना करके रख लेना है। इन गोलियों को हर तीन घंटे के बाद आपको सेवन करना है। बहुत छोटी यानी कि चावल का दाना जो होता है ठीक वैसे ही आपको इस्तेमाल करना है। कमाल के औषधि है, आप इससे लाभ प्राप्त करेंगे। वैसे तो ये बहुत सी बीमारियों को दूर करता है हमारे शरीर में, लेकिन आज हमारा जो फोकस है वो उन बीमारियों पर था जो कि मौसम चेंज होते ही होती हैं और ख़ास करके ये कोरोना की महामारी चल रही है तो इससे बचने के लिए ये बहुत ज़रूरी है, नहीं तो बहुत कन्फ्यूजन हो जा रहा है। किसी को अगर सर्दी जुकाम हो जाए तो बहुत डर जाते हैं कि हमको कोरोना महामारी तो नहीं हो गई कहीं, तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि क्या करें, काली मिर्च की चाय का सेवन करें। लेकिन अब बात आता है कि इसका कितना मात्रा लें, क्योंकि ज़्यादा मात्रा में लेंगे तो नुकसान होने लगेगा। अति का न बोलता, अति का न चुप, अति की न छाँव, अति की न धूप, अति सर्वत्र वर्जयेत, और अति हो जाएगा तो नुकसान करने लगेगा। तो एक स्वस्थ इंसान को एक काली मिर्च एक दिन में खाना पर्याप्त है, इससे ज़्यादा नहीं लेना चाहिए, नहीं तो नुकसान होता है। चाय भी बनाएं तो आप पूरी फैमिली के लिए बना रहे हैं तो उसमें दो से तीन काली मिर्च तोड़ करके आपने डाल दिया, कूट करके डाल दिया, इनफ है आपके लिए। दूध में भी डाल के खा सकते हैं, खाने में भी डाल के खा सकते हैं। ऐसा कोई नहीं है कि आपको काढ़ा ही पीना है या चाय ही पीना है। हाँ, काढ़ा गर्म पानी मिल जाता है तो और अच्छी बात है कि काढ़े में पी लेते हैं तो आपके शरीर को जल्दी इसका लाभ मिल पाता है। वैसे चाहें तो आप इसे खाने में भी, मसाले में भी डाल करके खा सकते हैं। अगर एक से दो काली मिर्च लेते हैं तो फ़ायदेमंद है। हाँ, विशेष परिस्थिति है कि किसी को जुकाम होता है तो हमने तरीका बताया कि एक से पंद्रह दिन तक एक एक करके बढ़ाते जाइए और पंद्रह दिन तक घटाते जाइए, ऐसे आपको आगे से नहीं होगा। और फिर जब आपका जुकाम हमेशा के लिए कंट्रोल हो जाए तो बस एक काली मिर्च का सेवन एक दिन में कीजिए, बहुत अच्छा रहेगा। आपके शरीर का इम्यून सिस्टम बहुत स्ट्रोंग हो जाएगा, जिसकी वजह से आप अनेक बीमारियों से बच सकेंगे। एक नहीं बल्कि अनेक बीमारियां आपके शरीर से दूर रहेंगी और आप स्वस्थ रहेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो बेहद पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, फैमिली मेंबर्स के साथ, दोस्तों के साथ, ताकि उनको एक बेहतर जानकारी मिल सके। मुझे बहुत खुशी मिलती है जब भी आप वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करते हैं तो। और साथ ही साथ चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।